नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे YouTube channel NISHCHAY ACADEMY पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में 29 दिसंबर का जितना भी महत्वपूर्ण हमारा मध्यप्रदेश का करेंट अफेयर्स बन सकता है उसको यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि यह वीडियो आपके आने वाली सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की और सबसे पहले आज के मध्यप्रदेश के करेंट अफेयर्स का पहला क्वेश्चन यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर निकल कर आता है कि 18 फरवरी से 22 मार्च 2023 के अवधि में मध्यप्रदेश के किस शहर में विक्रम उत्सव का आयोजन किया जाएगा। चार ऑप्शन है सीहोर, मंडला, राजगढ़ या उज्जैन। तो दोस्तों ऑप्शन डी राज उज्जैन जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। मध्यप्रदेश के उज्जैन शहर में 18 फरवरी से 22 मार्च 2023 की अवधि में विक्रम उत्सव का आयोजन आपका किया जाएगा। तो यह इंपॉर्टेंट यहाँ पर बनता है, इससे जुड़ी जानकारी यहाँ पर हम देख लेते हैं। तो कब से कब तक आयोजन होगा? तो इसका आयोजन 18 फरवरी से 22 मार्च 2023 तक होगा। और कहाँ पर आयोजन होगा? तो हमारे मध्यप्रदेश के उज्जैन शहर में इसका आयोजन किया जाएगा। यह इंपॉर्टेंट यहाँ पर बनता है। दोस्तों यहाँ पर बात आई है उज्जैन की, तो इससे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि हाल ही में मध्यप्रदेश के किस शहर से मध्यप्रदेश मध्यप्रदेश के किस शहर में फाइव जी नेटवर्क की जो है आपकी शुरुआत की गई है, तो आप सभी जानते हैं हाल ही में जो है मध्यप्रदेश के उज्जैन शहर में जो है आपकी फाइव जी नेटवर्क की शुरुआत यहाँ पर हुई है। जो महाकाल महाकाल लोक जो बना हुआ है वहां पर फाइव जी नेटवर्क की शुरुआत आपकी हो चुकी है। तो यह कहाँ पे आता है? तो यह आपका उज्जैन शहर में आता है। यह इंपॉर्टेंट यहाँ पर बनता है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि देश का पहला नाइट गार्डन कहाँ स्थापित किया गया? तो दोस्तों यह भी उज्जैन का जो महाकाल लोक परिसर है वहां पर इसको स्थापित आपका किया गया। तो यह भी इंपॉर्टेंट यहाँ पर बनता है। अगला क्वेश्चन है कि दुनिया की पहली वैदिक घड़ी की स्थापना मध्यप्रदेश के किस शहर में की जाएगी? तो दोस्तों इसकी भी स्थापना आपके उज्जैन शहर में होगी। साथ ही अगर आपसे पूछा जाए कि उज्जैन में महर्षि पाणिनि वैदिक विश्वविद्यालय जो है इसकी स्थापना कब होती है, तो दोस्तों वर्ष 2008 में इसकी स्थापना आपकी की जाती है। और साथ ही अगर आपसे पूछा जाए कि इसका वर्तमान नाम जो है महर्षि पाणिनि वैदिक विश्वविद्यालय यह कब रखा गया, तो यह वर्ष 2010 में रखा गया। दो क्वेश्चन यहाँ से कवर होते हैं। पहला क्वेश्चन तो क्या बनेगा कि महर्षि पाणिनि वैदिक विश्वविद्यालय कहां पर है, तो उज्जैन हमें बताना है। दूसरा क्वेश्चन बनेगा कि इसकी स्थापना कब होती है, 2008 में होती है। और वर्तमान नाम इसको कब दिया जाता है, तो वर्ष 2010 में दिया जाता है। तो यह हमारे लिए यहां पर इंपॉर्टेंट बन जाता है।
अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर देखते हैं कि सुजलाम अंतर्राष्ट्रीय जल महोत्सव सम्मेलन का मुख्य आयोजन सुमंगलम पंच महाभूत अभियान के तहत 27, 28 और 29 दिसंबर को मध्य प्रदेश के किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? यानी कि सुजलाम अंतर्राष्ट्रीय जल महोत्सव का आयोजन मध्य प्रदेश के किस शहर में किया जा रहा है? तो दोस्तों इसका आयोजन भी मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में आपका किया जा रहा है। इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी देख लेते हैं। तो 27, 28 और 29 दिसंबर को इसका आयोजन हमारे मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में हो रहा है। साथ ही दोस्तों इस अभियान भारत सरकार के सहयोग और दीनदयाल शोध संस्थान और मध्य प्रदेश जन अभियान परिषद द्वारा आयोजित किया जा रहा है। तो यह जो आपका सुजलाम अंतर्राष्ट्रीय जल महोत्सव है तीन तीन के द्वारा आयोजित किया जा रहा है भारत सरकार के सहयोग से दीनदयाल शोध संस्थान और मध्य प्रदेश जन अभियान परिषद मिलकर इसका आयोजन आपका कर रहे हैं। और इस कार्यक्रम को करने का उद्देश्य क्या है? तो श्री महाकाल की नगरी में देश का पहला जल स्तंभ बनाना। दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि देश का पहला जल स्तंभ कहां बनाया गया, तो दोस्तों मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में इसको जो है आपका बनाया जा चुका है। तो क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट बनता है, आने वाली एग्जाम में आपको देखने को जरूर मिलेगा। तो यह अच्छे से याद रखिएगा। सुजलाम अंतर्राष्ट्रीय जल महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? उज्जैन शहर में। कब किया गया? 27, 28 और 29 दिसंबर को। और देश का पहला जल स्तंभ कहाँ स्थापित किया गया? तो मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में इसको स्थापित किया गया है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर बात आई है आपकी कि देश का पहला जो आपका यहाँ पर जल स्तंभ है वह कहाँ पर हुआ है? उज्जैन में। तो उसी प्रकार से देश के प्रथम जो है हमारे मध्य प्रदेश में कुछ स्थित है, तो उनको भी यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि देश की सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है, तो ताजुल मस्जिद है, ताज उल मस्जिद है। और कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों मध्य प्रदेश के भोपाल शहर में यह आपका देखने को मिलेगी। अगर आपसे पूछा जाए कि देश में ऑप्टिकल फाइबर का फाइबर की सर्वप्रथम स्थापना कहाँ की गई थी, तो दोस्तों यह मंडीदीप में आपकी की जाती है। यह भी इंपॉर्टेंट यहां पर हमारे लिए बनता है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि सर्वप्रथम ग्राम ग्राम स्वराज व्यवस्था स्थापित करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? तो दोस्तों वह हमारा मध्य प्रदेश बना है। और देश में हीरा का उत्पादन सर्वाधिक कहाँ होता है? तो हमारे मध्य प्रदेश का जो पन्ना जिला है वहां पर किया जाता है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि भारत का प्रथम घोषित पर्यटन नगर कौन सा है? तो दोस्तों यह आपका शिवपुरी है। शिवपुरी यहाँ पर हमारा राइट आंसर बन जाता है। अगला क्वेश्चन है कि देश का पहला माइक्रोचिप बनाने का कारखाना दोस्तों यह आपका कहां पर है? तो इसका आंसर आपको हमें यहां पर कमेंट करके बताना है।
अगला क्वेश्चन है कि भारत का पहला मलखम्ब अकादमी स्थापित करने वाला राज्य कौन सा है? तो दोस्तों वो हमारा मध्य प्रदेश है। और मध्य प्रदेश में कहां पर इसकी स्थापना होती है? तो इसकी स्थापना दोस्तों आपकी उज्जैन में की जाती है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि बाघों का डीएनए टेस्ट कराने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो वो हमारा मध्य प्रदेश है। और मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान के बाघों का डीएनए टेस्ट कराया गया? तो सतपुड़ा, सतपुड़ा, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान के जो बाघ है उनका डीएनए टेस्ट आपका यहां पर कराया गया। तो यह अपने आप में यहां पर इंपॉर्टेंट बन जाता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहां पर हम डिस्कस कर लेते हैं कि मध्य प्रदेश के राज्यपाल ने किस राज्य के डीपी, डी, डीआईपीआर को इफेक्टिव गवर्नमेंट कम्युनिकेशन अवार्ड से सम्मानित किया है? तो राजस्थान का जो डीआईपीआर है इसको इफेक्टिव गवर्नमेंट कम्युनिकेशन अवार्ड से सम्मानित किया है। किसने सम्मानित किया है? तो हमारे मध्य प्रदेश के जो राज्यपाल है मंगू भाई पटेल, उनके द्वारा सम्मानित किया गया है। तो यह इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपका बनता, बनता है। राज्य के सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के अतिरिक्त निदेशक अरुण जोशी ने पीआरएसआई द्वारा भोपाल में आयोजित चौवालीसवें वार्षिक वार्षिक अधिवेशन में यह पुरस्कार आपका ग्रहण किया। तो यह राजस्थान का जो डीआईपीआर है उसको यह इफेक्टिव गवर्नमेंट कम्युनिकेशन अवार्ड आपका दिया गया। तो यह इंपॉर्टेंट यहां पर बनता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि लोक गायिका बाल कलाकार मान्या पांडे को पर्यटन विभाग ने किस जिले के पर्यटन का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो दोस्तों इनको सीधी जिले का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। ऑप्शन है यहां पर हमारा राइट आंसर बन जाता है। इससे जुड़ी जानकारी देख लेते हैं। तो देश की सबसे छोटी लोक गायिका बाल कलाकार मान्या पांडे को पर्यटन विभाग द्वारा सीधी के पर्यटन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया, गया है। मान्या पांडे जिले के पर्यटन स्थलों को अपने गीतों के माध्यम से प्रचार प्रसार करेगी। इनके साथ ही जिला पर्यटन समिति के द्वारा समय समय पर आयोजित पर्यटन संबंधित कार्यक्रम में सहभागिता भी आपकी निभाएगी। तो यह इंपॉर्टेंट बनता है। इनको मध्य प्रदेश के सीधी जिले के जो है आपका इनको पर्यटन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। अगर आपसे पूछा जाए कि वर्तमान में मध्य प्रदेश के पर्यटन मंत्री कौन है, तो उनका नाम है उषा ठाकुर। यह अपने आप में यहाँ पर दोस्तों इंपॉर्टेंट बन जाता है। चलिए दोस्तों कल के वीडियो का करंट अफेयर्स के जो हमने देखा था उसका एक बार रिवीजन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन था कि रत्नपुर उद्वहन सिंचाई योजना का लोकार्पण कहाँ किया गया? तो दोस्तों यह मध्य प्रदेश के सीहोर जिले में आपका किया गया था। सीहोर से जिले जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हमने देखे थे, उनका भी यहाँ पर रिविजन कर लेते हैं ताकि इनके साथ हमारा जो करंट है वह भी कवर हो जाए, स्टैटिक पोर्शन भी कवर हो जाए। पहला क्वेश्चन देखा था सीहोर किस संभाग के अंतर्गत आता है? तो दोस्तों सीहोर जो है आपका भोपाल संभाग के अंतर्गत आता है। यहाँ पर किसकी समाधि बनी हुई है? तो कुंवर चैन सिंह की दोस्तों यहाँ पर समाधि आपकी बनी हुई है।
और बुधनी तहसील में कौन सा कारखाना स्थित है? तो दोस्तों रेलवे स्लीपर बनाने का कारखाना आपका स्थित है। भोपाल शुगर मिल आपके कहां पर है? तो यह आपके सीहोर में। सारूमारू अभिलेख यह भी आपको सीहोर में है। और जलियादेव जलप्रपात का, सॉरी कालियादेव जलप्रपात यह भी आपका यहीं पर स्थित है। अगला क्वेश्चन था कि क्षेत्रीय पासपोर्ट कार्यालय भोपाल की राज्य भाषा पत्रिका क्षितिज के चतुर्थ संस्करण का विमोचन किसने किया? तो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान के द्वारा इसका विमोचन किया गया था। कुछ फैक्ट हमने देखे थे। मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री पंडित रविशंकर शुक्ल थे। मध्य प्रदेश के प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो उनका नाम उमा भारती था। और मध्य प्रदेश के सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री कौन रहे हैं? तो शिवराज सिंह जी चौहान जो है वर्तमान में आपके पदस्थ है। और अगर आपसे पूछा जाए कि इन्होंने मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में चौथी बार जो है आपकी यहाँ पर शपथ कब ली थी, तो तेईस मार्च दो हजार बाईस को, सॉरी दो हजार बीस को इनके द्वारा यहाँ पर शपथ ली जाती है। साथ ही अगर आपसे पूछा जाए कि कितनी बार जो है मध्य प्रदेश में राष्ट्रपति शासन लगा है, तो तीन बार दोस्तों आपका लगा था। अगला क्वेश्चन है कि श्रवण बाधित दिव्यांगों को हेल्पलाइन की सुविधा मुहैया कराने वाला देश का पहला शहर कौन सा बना है? तो दोस्तों यह हमारा इंदौर शहर बना है। इससे जुड़े कुछ करंट के फैक्ट हमने यहाँ पर देखे थे। भारत का पहला वाटर प्लस शहर किसे घोषित किया गया? दोस्तों इंदौर को घोषित किया गया। देश का पहला और विश्व का दूसरा शहर जहां सारे पते डिजिटल होंगे वह हमारा इंदौर शहर होगा। देश का पहला ऐसा शहर बन गया है जिसे ओडीएफ डबल प्लस का दर्जा मिला है, वह हमारा इंदौर है। और देश के पहले और विश्व के दूसरे इन्फेंट्री संग्रहालय आम जनता के लिए कहां खुला है? तो इंदौर के महू में इसको खोला गया है। यह इंपॉर्टेंट हमारे लिए यहां पर बन जाता है। चलिए दोस्तों जिला दर्शन सीरीज के अंतर्गत आज का जो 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 जिला हम डिस्कस करने वाले हैं वह है मध्य प्रदेश का आगर मालवा जिला। तो इससे जुड़ी जानकारी यहाँ पर हम देखेंगे तो आगर मालवा जिला मध्य प्रदेश के उज्जैन संभाग के अंतर्गत आता है। बात करें कि आगर मालवा जिले का गठन कब करते हैं, तो 15 अगस्त 2013 को दोस्तों, 15 नहीं 16 अगस्त 2013 को जो है इसका गठन आपका किया जाता है। 15 की जगह 16 कर लीजिएगा, 16 अगस्त 2013 को इसका गठन होता है। किस जिले से अलग करके बनाया जाता है? तो शाजापुर जिले से अलग करके बनाया जाता है और यह मध्य प्रदेश का इक्यावनवां जिला बनता है। यह अपने आप में यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनता है। यहाँ यहीं पर यानी कि आगर मालवा में कामधेनु गो अभ्यारण्य जो है आपका चार सौ बहत्तर हेक्टेयर के क्षेत्र में फैला हुआ है और इस अभ्यारण्य का शुभारंभ 27 सितंबर 2017 को किया गया था। मध्य प्रदेश सरकार ने देश के पहले गो कैबिनेट का गठन भी किया और जिसकी पहली बैठक 22 नवंबर 2020 को 20 में गो, गोपाष्टमी के दिन आगर मालवा जिले के सालेरिया ग्राम के कामधेनु गो अभ्यारण्य में आयोजित की गई थी। आगर मालवा जिले के अंतर्गत दो विधानसभा क्षेत्र आगर और सुसनेर आपके शामिल है। साथ ही इन जिलों में मालवी और राजस्थानी संस्कृति का मिश्रण हमें देखने को मिलता है। आगर मालवा आगर मालवा जिले की सीमा मध्य प्रदेश में पूर्व में राजगढ़, शाजापुर, पश्चिम में रतलाम, दक्षिण में उज्जैन जिले तथा उत्तर में राजस्थान राज्य से आपकी मिलती है। बगलामुखी जो माता का मंदिर है दोस्तों वह आपका यहीं पर आगर मालवा के नलखेड़ी तहसील में स्थित है। कुछ और फैक्ट यहाँ पर इससे जुड़े हुए हम देख लेते हैं। आगर मालवा जिले में एक अंग्रेज भगवान शिव के हस्तक्षेप से बच गया था। तत्पश्चात उसकी पत्नी ने यहाँ पर बैजनाथ मंदिर का निर्माण भी आपका यहाँ पर करवाया था। मोती तालाब और रत्न सागर दो तालाब जो है आपके यहीं पर स्थित है। यहाँ की प्रमुख फसल प्रमुख फसल संतरा है। यहाँ के संतरे पूर्व पूरे मालवा में जो है आपके प्रसिद्ध है। कुछ और जानकारी यहाँ पर देख लेते हैं तो यहाँ पर दो बांध है जिसमें कुमार बांध और तिलार बांध दोस्तों आपके यहाँ पर स्थित है। मालवा जिला अपने लाल मिट्टी के लिए प्रसिद्ध है। इसकी सीमा राजस्थान को आपकी छूती है तो उसका कुछ असर यहाँ पर देखने को मिलता है। चलिए दोस्तों कल के वीडियो में जो क्वेश्चन पूछा था उसको यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन था कि रतलाम जिले में स्थित अभ्यारण्य का नाम बताइए, तो वह कौन सा अभ्यारण्य है दोस्तों? आपका सैलाना अभ्यारण्य है। ऑप्शन सेकंड यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। किन लोगों ने राइट आंसर दिया तो विशाल तपन सिंह इनके द्वारा यहाँ पर राइट आंसर दिया गया। रतलाम जिले में सैलाना अभ्यारण्य स्थित है जो खरमोर पक्षी के लिए प्रसिद्ध है, यानी कि उनका यहाँ पर संरक्षण किया जाता है और इसकी स्थापना 1983 में की गई थी। शालिनी मिश्रा इन्होंने राइट आंसर दिया है। सैलाना अभ्यारण्य जो है आपका रतलाम में स्थित है। पश्चिमी रेलवे का संभागीय मुख्यालय रतलाम जिले में स्थित है। सेब और अंगूर का प्रमुख उत्पादक जिला आपका रतलाम है। स्वर्ण उद्योग आभूषण के लिए दोस्तों यह आपका प्रसिद्ध है। अंगूर अनुसंधान केंद्र मध्य प्रदेश का कहाँ पर है तो वह यहीं पर यानी कि आपका रतलाम में स्थित है। मध्य प्रदेश के मालवा कृषि जलवायु प्रदेश का मुख्यालय भी आपका रतलाम में दोस्तों स्थित है। साथ ही कुछ और लोगों ने राइट आंसर दिया। विजय प्रताप इन्होंने राइट आंसर दिया। अभिषेक कुमार तिवारी इनके द्वारा राइट आंसर दिया गया। जय ओझा इन्होंने राइट आंसर दिया है। ब्रजेंद्र सिंह राजपूत इनके द्वारा राइट आंसर दिया गया और आकाश रावत इन्होंने राइट आंसर दिया है। तो वह यह वह कुछ लोग हैं जिन्होंने कल के वीडियो में जो क्वेश्चन पूछा था उसका राइट आंसर दिया है। आज का प्रश्न जिसका जवाब आप सभी को हमें कमेंट करके बताना है। प्रश्न है दोस्तों कि मध्य प्रदेश के किस जल महोत्सव को स्पेन के मैड्रिड में सम्मानित किया गया है। चार ऑप्शन है जल महोत्सव, निमाड़ महोत्सव, ओरछा महोत्सव और मांडू महोत्सव। तो इसका जो भी राइट आंसर हो, जो भी सही जवाब हो, आप सभी को हमें यहाँ पर कमेंट करके बताना है। तो दोस्तों यह था हमारे आज के मध्य प्रदेश के करंट अफेयर्स का सेशन। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके रखिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप इसका लाभ उठा सके। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।